नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। जम्मू कश्मीर के किरू हाइड्रो प्रोजेक्ट में भ्रष्टाचार का मामला, पूर्व गवर्नर पर सीबीआई छापे, मलिक बोले झुकूंगा नहीं। नेटफ्लिक्स की इंद्राणी 29 तक रिलीज नहीं होगी। पीएससी 2023 परीक्षा में पूछे तीन विवादित प्रश्न, एमपीपीएससी के सचिव हाई कोर्ट में तलब। छत्तीसगढ़ में लोकसभा चुनाव का शंखनाद, भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनेगा, अमित शाह ने कहा। शेर और शेरनी का नाम अकबर और सीता रखने पर हाई कोर्ट नाराज, कहा तुरंत नाम बदले। चंडीगढ़ मेयर मामले में कोर्ट का फैसला अपलोड, लोकतंत्र में विश्वास के लिए स्वतंत्र निष्पक्ष निर्वाचन जरूरी, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। भारतीय छात्रा जाह्नवी को कुचलने वाले पुलिसकर्मी पर आपराधिक केस नहीं। जर्मनी के स्कूल में चाकू से हमला कर 17 साल के छात्र ने चार अन्य छात्रों को घायल किया। राजस्थान के जयपुर में ड्राइवर को हार्ट अटैक आया, अनियंत्रित कार ने सात लोगों को कुचला। मालदीव में भारत श्रीलंका का युद्धाभ्यास, चीन के जासूसी जहाज ने भी लंगर डाला। ब्रिटेन के बीबीसी के पहले भारतीय मूल के चेयरमैन नियुक्त हुए डॉक्टर समीर शाह। स्लोवाकिया में अभिव्यक्ति की आजादी के लिए सड़कों पर लोग उतरे। यूक्रेन युद्ध में टूरिस्ट वीजा पर मास्को पहुंचे थे रूसी सेना की तरफ से लड़ रहे सौ से ज्यादा भारतीय। गुलमर्ग से हेलीकॉप्टर से एयरलिफ्ट। जम्मू कश्मीर में हिमस्खलन, रूस के पर्यटक की मौत, छह को बचाया। बेंगलुरु में मंदिरों पर टैक्स लगाने वाला बिल पास, भाजपा ने कहा हिंदू विरोधी बिल, कांग्रेस का दावा बाईस साल पुराना। राम मंदिर निर्माण के बाद भी नकारात्मकता में जीने वाले लोग नफरत नहीं छोड़ रहे, मोदी जी ने कहा। मुंबई में रिया चक्रवर्ती का लुकआउट सर्कुलर कोर्ट से रद्द। सीयूईटी यूजी में बंद होगा अंकों का सामान्यीकरण। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।